प्रिय अभिभावकों, यह वीडियो विशेष तौर पे आप लोगों के लिए, यदि यदि उसके दो ही कंडीशन है। पहला, आपके बेटे ने JEE, NEET इत्यादि की परीक्षा दी और उसके बाद उसके परिणाम आपके या उसके अनुरूप नहीं आए हैं, आपके या उसके अनुरूप नहीं आए हैं, अब तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको पहले तो यह सोचना है कि उसके परिणाम अनुरूप नहीं आए। अब अनुरूप नहीं आए, इसमें सबसे पहला डेफिनेशन है कि आपके अनुरूप नहीं आए या उसके अनुरूप नहीं आए। कई बार हमारी महत्वाकांक्षाएं अधिक होती हैं, बच्चे की महत्वाकांक्षाएं अपनी हैं, तो दोनों में समन्वय होना यह कतई निश्चित नहीं है, दोनों एक हो यह कभी जरूरी नहीं है। बहुधा इसमें यह विरोध आभास हो ही जाता है कि मैं ये समझता हूं, मेरा बेटा ये समझता है, मेरी बेटी ये समझती है। इसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके आगे की कार्रवाई आप इस विश्लेषण पर ही कर पाएंगे कि उसके अनुरूप जो अंक आए हैं वो आपके अनुरूप नहीं है या उसके अनुरूप नहीं है। तो अब आपको करना क्या है, चाहे आपके अनुरूप नहीं आए हैं या उसके अनुरूप नहीं आए हैं, दोनों में आपको कुछ काम तो दोनों में करने हैं, कुछ अलग-अलग तरीके से इस पर निर्भर करेगा कि उसके अनुरूप नहीं आए हैं या आपके अनुरूप नहीं आए हैं, इस पर निर्भर करेगा। तो पहली चीज एक एक करके देखिएगा, बहुत आराम से समझिएगा। पहली चीज, इस समय तो आपने उसको देखिए रिजल्ट आ चुका है, परिणाम आ चुके हैं, अब परिणाम किसी भी तरीके से नहीं बदले जा सकते। तो सर्वप्रथम आपका काम है, आपने उसे हिम्मत देनी है, हौसला दीजिए, अनकंडीशनल लव दीजिए। आप उसे कहें बेटा चलो जो हुआ अच्छा हुआ बुरा हुआ, लेकिन तुम मेरी औलाद हो, तुम मेरे बच्चे हो, तू मेरा बेटा है, तू मेरी बेटी है। तेरे नंबर कम आए ज्यादा आए, लेकिन तू मेरा बच्चा है, तू मेरा बेटा है, इससे दुनिया की कोई ताकत नहीं बदल सकती और मैं तुझसे उतना ही स्नेह करता रहूंगा जितना पहले करता था या और बढ़कर करूंगा, लेकिन क्योंकि मेरे स्नेह में कमी नहीं आएगी। हां, मेरी कुछ उम्मीदें तेरे से थी, तेरी कुछ उम्मीदें अपने आप से थी, हो सकता है मेरी और तेरी जो उम्मीदें हैं वो आपस में टकरा गई हैं, या कहीं पर हमारी उम्मीदें अधिक थी, इस बार तुम परफॉर्म नहीं कर पाए, या तुम्हारी उम्मीदें अधिक थी, तुम उतना परफॉर्म नहीं कर पाए, डिपेंडिंग ऑन the condition. कि जो कुछ भी है, पहली बात तो तू मेरा बच्चा है, मैं हमेशा तेरे पीछे खड़ा हूं, आगे की भी सोचेंगे, पीछे की भी सोचेंगे, जो बीत गया, लेकिन फिलहाल के लिए आपका पहला काम है उसे अनकंडीशनल लव हम जिसे कहते हैं, बिना किसी शर्त के प्रेम करें, गले लगाएं, समझाएं और पूरा परिवार इस समय उसके साथ खड़ा हो। ऐसे समय पर बच्चों का परिवार के साथ जुड़ना बहुत नितांत आवश्यक है, क्योंकि बच्चा अगर ऐसे में डिसहार्टन हो जाता है, उसका दिल हार जाता है, तो बाहर के लोग तो उसके साथ मजे करेंगे, कुछ मित्र उनमें से भी होंगे जो उसके साथ देंगे, तो उसको अपने घर से दूरी उसकी हो जाती है। हो सकता है बहुत गलत, मतलब किसी ऐसे तरीके से आप बच्चे को अगले साल के लिए तैयारी करानी है, जो भी कराना है, आप इस समय उस, अगर आपने उसको हिम्मत नहीं दी तो हो सकता है आपके किसी बर्ताव से आप उसको जीवन में तो कुछ बना देंगे, लेकिन अपना संबंध हार जाएंगे। और अपनी औलाद से, अपने बच्चे से, अपने संबंध का हारना जीवन की आपकी कितनी बड़ी हानि होगी, कितनी बड़ी आपकी हार है, इसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। बच्चा आप ही का रहेगा, आज भी है, कल भी रहेगा। तो इसके लिए सबसे पहला काम उसे आपने अनकंडीशनल लव देना है। बेटा तू मेरा बच्चा है, कोई भी कमी किसी की भी होगी, मेरी हुई, तेरी हुई, तेरे टीचर की हुई, तेरी पढ़ाई की हुई, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, बच्चा तू मेरा रहेगा। आगे की फिर सोचते हैं, पर फिलहाल तू मेरा बेटा है और मैं तेरे साथ खड़ा हूं। अगली चीज है, उसे दूसरों का उदाहरण तो बिल्कुल मत दीजिए कि फलां पढ़ के ले आया। हम कई बार समझते हैं कि दूसरे का उदाहरण देने से बच्चे को हम प्रेरणा दे रहे हैं। बच्चा वो प्रेरणा लेने की उम्र में इस समय नहीं है। अगर किसी से प्रेरणा लेनी है तो बच्चा उससे स्वयं ले सकता है, आप नहीं दिलवा सकते। ये तो बच्चा कर सकता है कि उससे अधिक किसी के अंक आए हैं, कोई बहुत अच्छा बच्चा टॉप कर गया, वो उसकी कहानी आपसे चर्चा करे, पापा उसने, मम्मा उसने ये किया, ऐसी पढ़ाई करी, मम्मा देखो वो भी निकल आया, पापा देखो वो भी कर गया, मैं भी सोचता हूं मुझे ऐसा करना चाहिए था। जो कुछ भी आपसे बात कर सकता है अपने भविष्य के लिए। लेकिन आप अगर उदाहरण देंगे तो आप बच्चे के सामने उसके विरोध में खड़े हो जाएंगे कि देखो वो तो कर गया, तुम क्यों नहीं कर पाए। तुम क्यों नहीं कर पाए, इस शब्द को कहने से पहले 20 बार सोचिए। वो नहीं कर पाया के पीछे का दो कारण है। हम हमेशा समझते हैं बच्चे ने नहीं किया तो वो करना नहीं चाहता था या उससे हुआ नहीं। इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। वो करना नहीं चाहता था, कर नहीं पाया, इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। हो सकता है वो किसी कारण से बेचारा न कर पाया हो, इस समय उसका आपकी हिम्मत उसे बढ़ाएगी, लेकिन अगर आप दूसरों का उदाहरण सामने रख देंगे तो वो आपसे दूर हो जाएगा। कभी मत दीजिए, उसको लेने दीजिए ना, कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ, वो आपसे अगर बात करे इस तरह पापा देखो मैंने भी तो बड़ी मेहनत करी थी, उसने भी करी थी, लेकिन उसका आ गया, मेरा नहीं आया। ऐसे में भी आपने कहना बेटा उससे बात करो, देखो उसने क्या किया जो तुमने नहीं किया, हो सकता है वो कोई अच्छी तुम्हें टिप दे दे। इस तरह तो आप बात कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले ही कह दिया सामने वाले शर्मा जी की बेटी तो आ गई, बेटा तेरे को क्या हुआ था, तू भी तो उसी कोचिंग में जाता था, तुझे भी तो वही किताबें लेके दी थी, तू क्यों नहीं कर पाया, ऐसा आप कदापि नहीं है, बच्चा आपसे निश्चित दूर हो जाएगा, हार जाइएगा उसे। अगली बात, अब इसको थोड़ा जज करना है आपको पीछे जाके। जब वह परीक्षा देने गया था उस समय उसका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस क्या था, और उसके बाद जब वो देकर आया था, देखिए अभी तो परिणाम आ गए हैं, आजकल की स्थिति बड़ी अलग है क्योंकि पहले आप परीक्षा देते हैं, फिर उसके कुछ दिनों बाद रिजल्ट से पहले एक एनटीए वाले अपना एक मार्कशीट मतलब एक अपना आंसर की दे देते हैं जिसको आप चैलेंज भी कर सकते हो। तो ऐसे से बच्चे को आइडिया लग जाता बच्चा कहां पर है। लेकिन अब आपने क्या समझना है कि जब वो परीक्षा देने गया था और जब परीक्षा देकर आया था, इन दोनों में क्या अंतर था। एक तो होता है कि बच्चा पेपर देने गया था, बाहर आके कहता पापा इतना ही मेरे को आता था, मैंने सारा कर लिया जितना मुझे आता था। या दूसरा ये भी हो सकता है मैंने तो सोचा था कि इतना आ जाएगा, लेकिन पापा इतना तो नहीं है, उसके पंद्रह बीस क्वेश्चन मेरे और खराब खराब हो गए। ये अंतर में है, क्योंकि इन दोनों का अंतर आपको अगले कदम को डिसाइड करने में मदद करेगा क्या करना है। लेकिन अब ध्यान रखिए, जब वो परीक्षा देने गया और देकर आया, उस समय का उसका मूड क्या था, क्या वो कॉन्फिडेंट था, हो सकता है मेरा हो जाएगा ऐसा था, या नहीं मेरा तो खराब हो चुका है। इसका अंतर बड़ा महत्वपूर्ण होगा। तो अब आपने यहीं से समझ आएगा उसके स्वयं के मूल्यांकन में कितना अंतर है। अब ये अंतर के लिए बच्चा आपसे दिल खोलकर बात करे, ये बहुत आवश्यक है, क्योंकि कई बार बच्चा क्या हम भी अपनी एस्टिमेशन में जानते हुए यह काम मुझसे नहीं होगा, बाहर कई बार अपने आप को ऐसे सुपीरियर बना के कह दिया हाँ जी हो जाएगा, और हमने उस बात को ढक लिया। देखिए, बच्चे को यह ढकना सिखाने की कोई जरूरत नहीं है, वो बच्चा आपसे खुलकर बात करे कि जी मैंने ये सोचा था, मैं परीक्षा देने गया था और मैं अब आया हूं और आज मेरे अंक आए हैं। इन तीनों के डिफरेंसेस अगर दिल खोल के आपसे बात कर लेगा तो आप कम से कम अगला स्टेप लेने के लिए बहुत क्लियर हो जाएंगे। अगर ये तीनों का अंतर, मतलब जब वो देने गया, जब वो देकर आया और जब उसका रिजल्ट आया, अगर ये तीनों का अंतर डिफरेंटली आप समझ नहीं पाए या आपकी परस्पर चर्चा नहीं हुई, तो आगे के कोर्स ऑफ एक्शन में आप गलती कर लेंगे, ये निश्चित है। तो बहुत आराम से, बड़े प्यार से इसके ऊपर स्वयं के मूल्यांकन का समझना है कहाँ पर कमी थी, कहाँ पर नहीं थी। लेकिन यह मूल्यांकन अगर बच्चा मेंटली अभी डिस्टर्ब्ड है या वो मन से व्यथित है तो बिल्कुल भी ना करें। यह मूल्यांकन बच्चे ने स्वयं करना है, आपने उसका सहारा बनकर करवाना है, आपने नहीं करना। ये मत कहिए जब तू पेपर देकर आया था, अपना पेपर जरा मुझे दिखा, इतने तेरे नंबर आए थे तब तो तूने ये कहा था, ये सब बातों का कोई अर्थ नहीं है। अब सिर्फ उसको रियलाइज करना है उसके मूल्यांकन में अंतर था या नहीं था, और उसके बाद आपसे चर्चा कीजिए उससे, पर उस पर कुछ थोपिएगा नहीं। अगली बात, इन दोनों परिवेशों को बहुत डिटेल में अध्ययन करें कि गैप कहाँ रह गया। देखिए, एक गैप होगा कि बच्चा देने से पहले ही कॉन्फिडेंस लूज कर चुका था, दे तो देता हूँ पेपर, आप कह रहे हो मामा, पर मेरे को पता नहीं मेरा क्या होगा, पिताजी मैं दे तो रहा हूँ, आपने मुझे कहा है, पर चलो ट्राई करता हूँ मैं। ऐसा बच्चे का एटीट्यूड था क्या? या जब वो गया और वहाँ से वापस आया, अजी मैंने तो जो सोचा था उसके अलावा तो कुछ आया नहीं, मैं सब कर पाया। या दूसरा भी हो सकता है, मैंने सोचा था इतना अच्छा हो जाएगा लेकिन हुआ नहीं, कुछ कमियाँ रह गई, ये भी हो सकता है। तो ये दोनों चीजों का अध्ययन। और तीसरा कि इसके बाद मैंने तो सोचा था मेरे कम से कम इतने नंबर तो आ जाएगा, पर इतने नहीं आए। ये तीनों चीजों में परिवेश किस किस में क्या क्या अंतर है, ये आप समझिए, उससे बात कीजिए। हाँ, इसके बाद में आपके पास जहाँ पर अंतर आया, कहाँ, फिर मैं करूँगा तीन चीजें, पेपर देने गया, देकर आया और उसके बाद रिजल्ट आया। इन तीनों में जिसमें आप सबसे ज्यादा महसूस करें अंतर है, वो आप चाहे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उस वक्त मैं आपको इंडिविजुअल जवाब दे दूँगा, उस समय आपको करना क्या है, और जैसा वो प्रश्न होगा मैं उसी लिहाज से उसका उत्तर भी दे दूँगा। और एक आपको समझना है इस बारे में कि अब अगली बात इसके लिए है, क्या उसको आत्मग्लानि हो रही है? आपने उसको आत्मग्लानि की तरफ नहीं लेके जाना कि तूने गलत किया था, उसको स्वयं में बुरा लगेगा। He must feel sorry on himself और हर सेल्फ। अगर आपने उसको एहसास दिलाया कि ये तुमने गलत किया है, तो आप समझिए वो एहसास सिर्फ दो क्षण का होगा, आपके सामने रहने तक होगा। भले ही वो रो लेगा, पिट लेगा, लेकिन वहीं पर दस मिनट के लिए मम्मा गलती होगी, पापा सॉरी, बस कह के बात खत्म, उसका कोई नहीं होगा। बल्कि अगर आइडियली उसको आत्मग्लानि स्वयं हो रही है और वो आपको ये कह रहा है कि पापा इस बार मेरी ये गलती हो गई थी, मैं समझता हूँ मुझे ये ये कमियाँ मेरी में रह गई थी जो मुझे सोच के करना था, ये मैं नहीं कर पाया। अगर वो ये कह रहा है आपसे, अगर इतना उसके पास आ रहा है, क्योंकि मैं फिर कहूँगा, आपको उसको आत्मग्लानि का बोध नहीं करवाना, उसको आत्मग्लानि का बोध खुद होना है। अगर वो हो जाता है और आपको बोल देता है, आपके उसके बीच में संवादहीनता नहीं है। अब उसमें डिपेंड करता है कि बच्चा है वो माँ से ज़्यादा क्लोज है या पिता से ज़्यादा क्लोज है, लेकिन अगर किसी को भी क्लोजनेस में वो ये एक बात को कह देता है, तो अगर वो कह देता है, ये मैं समझता हूँ आपके संबंधों की बहुत बड़ी जीत है। तो आप समझिए आप इस युद्ध को जीत चुके हैं, आप पूरी तरह बच्चे ने बता दिया, आप प्रसन्न रहें, क्योंकि अब आगे का एक्शन आपने करना उसको बहुत आराम से सोच समझ के तहम्मुल से किया जा सकता है। लेकिन अगर उसको आत्मग्लानि महसूस नहीं हो रही है और आप उसको महसूस करवाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यकीन मानिए बच्चा आपके हाथ से चला गया। ये कोई बहुत अच्छा साइन नहीं है। हाँ, इसके बावजूद भी बच्चे की परवरिश में आप कुछ कर सकते हैं, उसके बारे में मैं मुझसे पूछेंगे तो मैं बता दूँगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए अगर आप बच्चे में आत्मग्लानि हो रही है, जो कि अधिकांश बच्चों में होती है। देखो, बच्चे का अपने माँ बाप से रिश्ता, इंटरलॉक बहुत स्ट्रांग है। ये प्रकृति ने बनाया है, खुदा ने बनाया है, भगवान ने बनाया है, ईश्वर ने बनाया है, इसको हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन ज़रूरी नहीं वो हर बार आपसे वो बात एक्सप्रेस ही करे, लेकिन हम अपने प्यार में बच्चों पर हर बार एक्सप्रेस करते रहते हैं, अरे हमने तो तेरे लिए ये किया, हमने तो तेरे लिए ये किया, इसका कोई असर नहीं है। बच्चे, आपने बच्चे के लिए क्या किया, बच्चा हर पल महसूस करता है, इससे बिल्कुल बेफिक्र है। वो मुँह से बोलेगा या नहीं बोलेगा, आप ज़्यादा बोलेंगे तो विवाद पैदा हो जाएगा, उसको मत कीजिए। मतलब आप बच्चे को ये सुप्रीमेसी बताना चाहते हो या कंफर्म करना चाहते हो कि मैंने तेरे लिए ये किया, या आप चाहते हो बच्चे का आपसे संबंध अच्छा और बच्चा जीवन में अच्छा व्यक्ति बने, दोनों में फ़र्क है। आप कहकर नहीं करवा पाओगे, और विशेष तौर पे इस उम्र के बच्चे को 15, 16, 17 साल की उम्र को, इसको तो आप करवा ही नहीं सकते, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। अगली बात, अगर उसको आत्मग्लानि नहीं है इस समय, तो इस समय उसको बिल्कुल शांति से स्वीकार करें, कुछ भी उस पर अपशब्द ना कहें, कुछ भी डांटिए नहीं, क्योंकि देखिए इस उम्र का बच्चा वैसे भी आपकी डांट डपट से कुछ नहीं होने वाला। आप जितनी ज़ोर से बोलोगे उतनी ज़ोर से वो उत्तर दे देगा। अच्छा, उत्तर देने की अगर क्षमता नहीं होगा, अपने कमरे में जाके दरवाज़ा बंद कर देगा, तो उससे हासिल कुछ नहीं होने वाला। आपका अंतिम ध्येय कुछ रिज़ल्ट निकालना है कि बच्चे पर अपनी सुप्रीमेसी बताना है, तो इसको याद रखिए, बच्चे को बिल्कुल आराम से बात कीजिए। तो यहाँ पर आपके पास शांति से स्वीकार करें और फिर उससे कैसी बात करनी है वो एक समय आप धीरे धीरे उसको नए रास्ते को, नए रिश्ते को आप स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन पहली बात यह है, आप शांति से उस, इसको स्वीकार करें, मन में शांत हो जाए। जब अशांत हो तो बच्चे से बात मत कीजिए। आप, आप बच्चे से बात तभी करें जब आप स्वयं खुश हो, भले उसकी गलती है कोई बात नहीं।
दूसरी बात यह भी समझिए, कई बार हम उसे कुछ नसीहत देना चाहते हैं, उसको कुछ चीज का एहसास करना चाहते हैं, क्या वो चीज वाकई सही है या हम सोचते हैं सही है। कई बार ऐसा भी होता है कि हम समझते हैं सही है, बच्चा उसको सही नहीं मानता है। तो बच्चा कैसे सही मानेगा क्या नहीं, इसके बारे में भी हम चर्चा कर सकते हैं। तो ये मेरे एक निवेदन था उन अभिभावकों से, अपने बच्चों को अपने साथ रखिए। हाँ, अगर आप मुझे तीन अंत, तीन जो मैंने अंतर बताया आपको, उनमें आपको अंतर मिलता है तो आप उससे क्या करें, ये मैं अगले वीडियो में बात स्पष्ट करने की कोशिश करूँगा। जैसे ही मेरे पास प्रश्न इसके आएँगे मैं इनका उत्तर भी देने की कोशिश करूँगा कि अगर बच्चे को अभी आत्मग्लानि नहीं हो रही तो क्या करना है, तो क्या करना है, और अगर हो रही है तो उसका रास्ता भी क्या करना है, ये भी हम आगे बात कर पाएँगे। धन्यवाद।